अलो इस्टेंट्स, क्वेशन इस्क्रीन में देखिरा आगोशू, क्वेशन छो, क्लास 11 फिजिक्स इलोक्रिस्टाटिक बड़ा, अ चार्च पार्टिकल अफ मास वन ग्राम इस सस्पेंड़ बाया सिल्च थ्रेड अफ लेंध 40 सेंटिमेटर, क्वेशन में देगोशा अ चार सस्पेंट गरागोशा सिल्च थ्रेड ले जसको लेंध चा 40 सेंटिमेटर, येसमा लेंध अफ दी थ्रेड चा येल को वैलू 40 सेंटिमेटर, क्वेशन मा देगोशा अब, होरिजेंटल इलेक्रिक फिल्ड आप 4 इन्टो 10 थी पावर 4 न्यूटन पर कोलम इस अप्लाइड, येसमा इलेक्रिक फिल्ड इको वैलू छो 4 इन्टो 10 थी पावर 4 न्यूटन पर कोलम जसले गदा खेरेची, पार्टिकल आपनो वार्टिकल एक्सिस देखी 24 सेंटिमेटर डिस्पलेश वारा वास्चा अरे, आप्टर एप्लाइग दा इलेक्रिक फिल्ड, चार्ज अब बोध फोर्च को रिचर्टें लेगा अता खेरी यो चार्ज वार्टिकल आपनो वार्टिकल एक्सिस देखी 24 सेंटिमेटर डिस्पलेश वारा एक्विलिविरियम मा बस रागोशा अरे, सबस गरा यो चार्ज वार्टिकल एलेक्ट्रिक फिल्ड को एप्लिकेशन आड़ी ए पॉइंट मा रेस्ट गवाई राकोशा अब पार्टिकल को डिस्पलेश प्रेंट फ्रॉं बार्टिकल यो वार्टिकल एक्सिस देखी को वार्टिकोशन मा देखोशा 24 सेंटिमेटर जा स्लाइचे माहिले खुने बी बनने पॉइंट शपोज गरे यानेरी रा a b को वार्टिकल देखोशा 24 सेंटिमेटर सपोज गरा यो पार्टिकल ले आपनो बर्टिकल एक्सिसांगा बनाको एंगल यो एंगल ला महिले ठीटा सपोज गरे फर्स्ट मा यो ट्रेंगल o b a जुनची राइट एंगल छ एसमा o b को वार्टिकल फाइंड गरूं पाइथ स्क्वार माइनस a b स्क्वार जुस्मा b स्क्वार एक्वार्ट होंचो h स्क्वार माइनस p स्क्वार अधले को लागी o a o a means length of the thread l को वैल्लू a thread नहीं यहां बड़ा डिस्प्लेश वराई यहां गखो ते बराल लेंथ वने को 40 सेंटिमेटर 40 को स्क्वार माइनस a b displacement of the particle from the vertical axis जुसको वैल्लू गोश्यन मा देगाशा 24 सेंटिमेटर एसको ओल स्क्वार और एसको ओल रूट गाहने बने हमलाई वैल्लू पाउंशों o b को एस बड़ा फर्समा o b को वैल्लू फाइंड गारूं 32 सेंटिमेटर नौ यू चार्ज पार्टिकल मा एक ड्वाईराको फोर्स लाए रिजल्वार रहे हैरूं जसको मास m चावाने इसले वाटिकली डाउनवार तीरे एक्स्प्रेयंस गारने फोर्स माँच mg रचार्ज ले गरता खेरी इलोग तो इस्टाटिक फोर्स एक्स्प्रेयंस गर्षा qe एसमा लागने फोर्स f एकल टु qe अब पार्टिकल्स माँ एक्ड भाईराको फोर्स mg रा qe लाए रिजल्वार ने भाई एसको रिजल्टेंट जयले पानी जस्ट अपोजित टु दा इस्ट्रिंग माँ एक्ड होर्षा रज्चस लाए बैलेंस गर्षा इस्ट्रिंग मा लाएको टेंचन ले अईलेको लाग मानी ठीटा ने भाई नाव ठीटा को बैलो लाए इलोक्ति स्टाटिक फोर्स एफ रा वेट को टाम mg मा लेखनो भार वाने यवदा राइट अगल ट्रेंगल सपोज गार जस्ट माई सिंग पॉंट ए बायो यो पॉंट ला माईले C रा यो पॉंट लाए D सपोज गारे बा रा C D ले रिप्रिजन गर्षा फोर्स F जसको बैलो इको आलोंच Q E समा दियर्फोर ट्रेंगल A C D बाड़ा टें ठीटा को बैलो निकालने भाई हमी लिखना सक्षों कि टें ठीटा इकोल टू P Y B P by B means C D by A C E जसमा 10 ठीटा इकोल टू C D विच इकोल टू C D विच इकोल टू F समा F by A C, A C कॉंपोनेंट बानेको O A को कॉंपोनेंट M G एला ही कुशी नम्मर 1 पूट गाने भाई एगिन फ्रम दा ट्रेंगल अफ O B A बड़ा एरे महने एस बड़ा 10 ठीटा को बैलो टा देखना सक्षों 10 ठीटा इकोल टू P by B दाट मेंज A B by O B 10 ठीटा इकोल टू A B को बैलो कुशीन माद देखो 24 इफो बाई O B को बैलो शॉल्व भाईर निकाले हैशा 32 सेंटीमीटर रा सेंटीमीटर कैंचल भाई आल्छा एसला है मले कनवर्जन गार्रा मीटर मा लगी रखनो पर देन्या एस बड़ा 10 ठीटा को बैलो आउने रेशे 0.75 एसलाइ एकोशीन नम्मर वान मा सब्सेट गार नो बारो वाने देयरफोर 10 ठीटा एकोल टो 0.75 राहूं विच इकोल टो फोर्स F ये लोक्तिस्टाटिक फोर्स F एकोल टो Q इन्टो E बाई Mg एस बड़ा Q को बैलो निकालने बाई Q इकोल आउने रेशे 0.75 टाइम्स Mg बाई E एसमा 0.75 टाइम्स मास सब्सेट 1 ग्राम 1 इंटो 10 को पार माइनस 3 इन्टो G को बैलो G लाइक्ट एन्ने पूट गए राहूं एसलेरेशन डियो टो ग्रावेटी बाई इलेक्ट्रिक फिल्ड इन्टेंसिटी को बैलो देगोश 4 इंटो 10 को देपावर 4 4 इंटो 10 को देपावर 4 यह सब्सेट बाई लाइ सल्वार ने बाई चार्ज अन्दी पार्टिकल क्यो आउने रेश 1.88 इंटो 10 को देपावर माइनस 7 कोलम